नमस्कार हम ही राना अरुवा देख रहल बनी मैच बॉक्स और बिहार में चुनाओ के सरगर्मी बढ़ रहल बाटे जे तरह से कोरोना के केस लगातार बढ़ रहल बा ओही तरह चुनाओ के सरगर्मी भी रोज बढ़ रहल बा और दोरा चालूबा लोगडाउन फिट से लग चुकल बा लेकिन फिर भी नेता जी लो अपना अपना दर्वाजा से ही फोन के माध्यम से टेक्नोलिजी के माध्यम से अपना समर्थक अपना वोटर से जुड़े के कोशिश लगातार कर रहल बानी लो अभी आज एही दोर में रगुनादपूर विधान सभा में मैच बॉक्स के टीम भ्रमड कर रहल बिया और भ्रमड करते हुए अभी हमरा साथे जे मौजूद बा उपन दावेदारी विधान सभा परत्यासी के रूप में ठोक चुकल बा अगर रहुआ के पाटी टिकट देत भी है अगर रहुआ चुनाओ मैदान में उतरत है नी तक काउना मुद्दा के साथे रहुआ विधान सभा शत्र में भ्रमड करें और लोग से वादा करें या जीतो तानी तरह वा काउना मुद्दा के लेके आगे चले पहला मुद्धा तो विकास है, छेत्र का विकास करना है, और समाज में स्वहार्थ पूर बाताबरण अस्थापित करना है, जो जात्पात में लोग बटे हैं, धर्म में बटे हैं, सारे लोग को ये करके और स्वहार्थ पूर बाताबरण में सब को लेकर के चलना है, यही हमा प्राथमिक्ता होगा और विकास कार्जों का जहां तक हो सके जितना संभव हो चोकि विजय संकर दूबे के बाद इस छेत्र को अच्छा प्रतनिधित तो नहीं मिला मेरा ये मन का बात है कि मैं चाहता हूं कि मुझे मोका मिले सेवा का रगुनादपूर का और मैं अधूरे का कार्जों का जो छेत्र के विकास में अधूरा रह गया है कार्ज उसको पूरा करूं यही मेरा संकल्प है यही मेरा स्रधा है अभी विकास के बाद चीत हो रहलवा विकास के मुद्धा उठता एक तरफ रहुआ कहता है कि विजशंकर दुबे के बाद के हूँ अच्छा प्रतिदित तो ना मिलल हलाकि अगर वर्तमान विधायक के बाद कर जाओ तो वर्तमान विधायक रहुरे पाटी से बानी यानि कि राज़त से ही बानी और लगाता राज़त के लोग ही राज़त विधायक पर हमला कर रहलबा कि उहां के कारिकाल में विकास नेके बाई रहुआ पाटी के अंदर बा समलित होना चाहिए, लेकिन आज का प्रतिनिधित, तो आज के प्रतिनिधि कोई जंता से मतलम नहीं है किसी को, सारे लोग लगे हुए हैं अपने कार्जों में, जंता के कार्जों से लोग मुख मोड लिये हैं इसलिए मैं चाहता हूँ कि मुझे सेवा करने का मौका मिले और मैं पार्टी से भी आग्रा करूँगा कि यदि आप हरिशंकर जादूजी का टिकट काटते हैं तो मुझे सेवा का मौका दीजिए मैं इस रगुनादपूर विशाद दिधान सवाद शेत्र में चार चंद लगा दूगा सेवा करके विकास करके आपसी भायचारा और सहाद पुर्बाता बना करके इनहीं सकल्पों के साथ मैं बराबर शेत्र में भर्मन करता रहता हूं दो बार जिला पार्शत रहा हूं निर्दलिये विधायक भी लड़ा हूं काफी समर्थन मिला है जनता का लग रगुनातपूर का भला करो रगुनातपूर विधान सभा के बाद चलता तो हम हर एक प्रत्यासी से वो सवाल करता निए उबाटे रगुनातपूर के सबसे बड़ समस्या रगुनातपूर रेफरल अस्पताल कोब बिल्डिंग ढ़ह जाई एकर कौनों गारेंटी निक है ह हर साल बाढ़ में बिल्डिंग जन भाटे पानी में जनमगन हो जाता और मरीज के मतलब उहां लैंड करावल जाता लोग उठाक ले जाकर रखाता खुद अधिकारी लोग उहां गाडी से चार चका से तब पहुँच जाता लेकिन जन मरीज बाड़ें उंकरा खाती सबसे बड़ा मुद्दा है रगुनादपूर के लिए और यदी मुझे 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 मिला तो सबसे पहला काम होगा कि रेफरल अस्पतार का सुधार हो बरसक संभव हो सके तो नया बिल्डिंग बनाया जाए रगुनादपूर में दो तिन मुद्दे हैं जो सहीद मैदान है रेफरल अस्पताल है बरसात के दिनों में चार-पांच महीना तो जल जमा हो जाता है जिसके चलते जनता को काफी कस्ट होता है यह हम लोग महसूस करते हैं चुकि हमको उतना पावर नहीं है न कभी मिला है कि मैं इस काम में लगूँ और इस काम को कर सकूँ यदि मौका म मुझे मिला तो यह काम प्रात्मिक्ता के आधार पर करूँगा मेरी यह पूरी संकल्प मेरा संकल्प है मेरा यह बड़ी दर्द होता है जब मैं दिकत देखता हूं जनता का इसलिए मैं आपको अस्वासन देना चाहता हूं शेत्र के जनता से भी कहना चाहता हूं कि मुझे यदि मोका मिलेगा मैं रेफरल अस्पताल का उधार निश्चित रूप से करोगा बिल्कुल उम्मीद रुवा से कड़ी जा सकता चुकि रुवा काम करी ले बनी और आउर काम दिखेला रुवा जिला परिशद रहते हुए जोन काम के ले बनी उदिखराल बा अभी टिकट के करा मिली कोनों किलेर निखे हरिशंकर यादव जी भी कहता निकि हमार टिकट कटी ना और भी कैंडिडेट कर अलबड़ा क्योंकर टिकट पका कटी कहा कि विकास निखे भोईल कुछ लोगी हो घुमगुम के कहता की पैड़ पलिख के दे देले बाना कि अब हम चुनाव ना लड़ें खेर का होई ना होई समय डिसाइड करी अगर पाटी रहुए के देतिया तो रहुए बिल्कुल मैदान में आएम अभी चर्चा चलनलबा अभी आम जनता से का अपील करेगे चाहब चुकि पैंडेमिक भी बाग कोरोना की समय बटे और यी बड़ा विकट परिस्तिती से गुजर रहलबा पूरा दुनिया तो हमनी के जोन रखनाद पूर विधान सभा के लोग बाग उकरा से रुआ का कहे सबसे पहले तो भई आगरवा की आप लोग करोना से बचिये उसके बाद चुनाव होगा चुनाव आएगा तो देखा जाएगा यदि हमको टिकट मिलेगा यदि मुझे पसंद कीजिएगा आप लोग तो सेवा का मौका दीजिएगा यही मेरा आगरवा है बहुत बहुत धन्यबाद शोता बंदू दर्शक बंदू हमरा साते रणी है अनील सिंग जी जोनकी वरतमान में जिला पारशद बानी और आज ही खास बातचीत यहां से भईल यहां के दावेदारी पेशकर रहल बानी राजद से अगर राजद पाटी यहां के टिकट देत यहां के रगुनाद पूर विधान सबा से चुनाव लडब बहुत बहुत धन्यबाद बा और साथी भविश रखाती रवा के शुब कामना बा रावर भविश उजवल होके यह कामना बा मैच बॉक्स देखराल बनी रवा अगर इबाद चीत सार्थक लागल होके अगर कमेंट करें और मैच बॉक्स के अभी तक सब्सक्राइब निकी कर ले तक कर ली और वीडियो के ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें बहुत बहुत धन्यबाद